Welcome to my channel Tips Theatre channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बाल इतने मोटे, घने और लंबे हो जाएँगे कि आप संभाल नहीं पाएँगे। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसा वीडियो शेयर कर रही हूँ। यदि आपके बालों की चमक खो गई है, बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, तो आप इस आयुर्वेदिक तेल को घर पर ज़रूर बनाएँ। और इस तेल को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है तेज पत्ता। बाजार के तरह तरह के आप महंगे केमिकल वाले, खुशबू वाले तेल का कई बार इस्तेमाल किए होंगे। एक बार इस ऑल इन वन जादुई तेल को आप अपने घर पर ज़रूर बनाएं और अपने बालों पर ज़रूर लगाएं। हंड्रेड परसेंट शुद्ध ऑयल है। तो तेज पत्ता, जिसे कि इंग्लिश में हम लोग बे लीफ कहते हैं, एक औषधि है। बहुत ज़्यादा मेडिसिनल वैल्यू वाला ये प्लांट है। दोस्तों वैसे ये जो पौधा है ना, तमाल वृक्ष होता है। तमाल वृक्ष के पत्तों को धूप में सुखाकर फिर हमारे तक के इसे लाया जाता है, मतलब मार्केट में आता है और ये कहलाता है तेज पत्ता, तमाल वृक्ष का सूखा हुआ पत्ता, जिसका प्रयोग हम लोग खाने में करते हैं। हर भारतीय रसोई में तो तेज पत्ते का इस्तेमाल होता है। जितना ज़्यादा ये सेहत के लिए लाभकारी है, उससे कई गुना ज़्यादा तेज पत्ते का तेल हमारे बालों के लिए बेनिफिशियल है। भोजन में इसका इस्तेमाल जब हम करते हैं तो भोजन का स्वाद बढ़ता है, सुगंध बढ़ती है और भोजन और भी ज़्यादा स्वादिष्ट तो होता है, साथ ही साथ पौष्टिक बहुत होता है। तेज पत्ते का भरपूर मात्रा में खाने में इस्तेमाल ज़रूर करें। ये इतना ज़्यादा, जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं उन्हें दो तेज पत्ता पानी में उबालकर पीना चाहिए। तो चलिए हम तेल कैसे बनाते हैं देखते हैं, जिससे कि हमारे बालों में जो डेंड्रफ की परेशानी है, जूं लीक की परेशानी, वो भी दूर हो और हेयर फॉल भी रुक जाए। यहाँ मैंने चार से पाँच थोड़े छोटे साइज़ के तेज पत्ते लिए हैं। दोस्तों जो तेज पत्ते बहुत ज़्यादा छेद वाले होते हैं, धूल लगी रहती है, वो मत लें, पोंछ लें। तेल बना रहे हैं, खाने में यूज़ करें तो धोकर करें, परंतु तेल बनाने में गीला ना करें इसे। मैंने पत्तों को अच्छी तरह से पोंछ लिया है, सब हेल्दी पत्ते लिए हैं। इस तेल को बनाने के लिए आप ऑलिव ऑयल ले सकते हैं, आप तिल का तेल ले सकते हैं, आप कोकोनट ऑयल, नारियल का तेल जो कि हम सब के घर पर होता है, आप वो भी ले सकते हैं। पाँच से छः तेज पत्ता बस। दोस्तों एक चीज़ है इसमें कि इस तेल को बनाने में एक सप्ताह का समय लगेगा। इसे धूप में हम पकाएंगे। आप चाहें तो गैस पे भी डायरेक्ट इसे पका सकते हैं, परंतु नेचुरल तरीके से इस ऑयल को बनाना बता रही हूँ। ये ना सोचें ये तेल केवल बालों के लिए, ये आपके स्किन के लिए, छोटे मोटे घाव के लिए, छोटे मोटे कट के लिए, या बहुत ज़्यादा जिन्हें सिर दर्द होता है, माइग्रेन का दर्द है, इस तेज पत्ते के तेल को लगा लें, माइग्रेन का दर्द ठीक हो जाएगा। इस तेल से यदि बालों की मसाज करेंगे, नींद अच्छी गहरी आएगी आपको। चार से पाँच काली मिर्च जरूर डालें। काली मिर्च में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं हमारे स्कैल्प के लिए, हमारे बालों के लिए काली मिर्च, ब्लैक पेपर बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। तो मैंने यहाँ पाँच से छः डाली है काली मिर्च, ये देखिए, और छः से सात तेज पत्ते ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़े छोटे साइज़ के तेज पत्ते लिए ताकि मेरी बॉटल में आ जाए। बहुत बड़े-बड़े लंबे तेज पत्ते अगर हैं, आप उन्हें टुकड़ों में तोड़कर डाल सकते हैं। आप चाहें तो तेज पत्ते का पाउडर भी बना सकते हैं। तेज पत्ते का पाउडर किस तरह से बनाना है ये मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी, ताकि आप पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इस तेल को चार से पाँच दिन धूप में रखूंगी दोस्तों। कम से कम एक सप्ताह तो ज़रूर रखना ताकि इसके सारे पोषक तत्व इस ऑयल में आ जाएं। घर का बना हुआ जो तेल होता है दोस्तों, कोई केमिकल नहीं होता है, हंड्रेड परसेंट शुद्ध होता है। टेरेस पर रख दिया है, धूप में रखा है। बीच बीच में मैं इसे हिलाती जाती हूँ ताकि थोड़े पत्ते ऊपर नीचे हो जाएं और तेल से अच्छी खुशबू आने लगी है। आपको एक वीक तो इसे ज़रूर रखना, आप दस दिन रखें तो और अच्छा रहेगा दोस्तों, जितना दिन रख सकते हैं। और जब आप इस तेल का इस्तेमाल करें, इसके पत्तों को, इस काली मिर्च को ना निकालें दोस्तों, आप साइड से तेल ले लें। जितनी अच्छी केयर करेंगे बालों की, बाल आपके उतने अच्छे रहेंगे। इसके अलावा कभी-कभी दो तेज पत्ते को पानी में उबालकर उस पानी को अपने बालों पर ज़रूर लगाएं, अपने हेयर को रिंस ज़रूर करें। तेज पत्ते का तेल हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारे छोटे-मोटे चर्म रोगों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। जैसा मैंने बताया, अगर आप स्कैल्प पर लगाते हैं ना दोस्तों इस तेल को, तो ब्लड सर्कुलेशन को ये बढ़ा देता है और जब ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, HairGrowth अच्छी होती है, बाल लंबे होते हैं, घने होते हैं, जूं लीक डेंड्रफ की परेशानी को दूर करेगा तेज पत्ते का तेल। तो ये बहुत ही अच्छा है और खाने में भी आपको इस तेज पत्ते का इस्तेमाल ज़रूर करना है। बिल्कुल आयुर्वेदिक मेडिसिन है दोस्तों। बाज़ार में तो तेज पत्ते का तेल मिल जाएगा आपको अगर आप चाहेंगे तो, परंतु मैंने घर पर आपको बहुत शुद्धता से बनाना बताया है तेज पत्ते का तेल। और साथ ही साथ जिन्हें जोड़ों में दर्द है दोस्तों, वे अपने जोड़ों के दर्द में भी तेज पत्ते के तेल से मालिश ज़रूर करें। जॉइंट पेन से आराम दिलाता है बे लीफ ऑयल, इतना फ़ायदेमंद है दोस्तों। मांसपेशियों की ऐंठन को कम करता है, सूजन को कम करता है और साथ ही साथ छोटी मोटी चोट घाव पे भी आप इसे लगा सकते हैं। बाल पर लगाएंगे ना दोस्तों, तो चलिए अब मैं आपको इसके फ़ायदे बता देती हूँ। तेज पत्ते में एंटी माइक्रोबियल, एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल गुण होता है। इसके कारण हमारे स्कैल्प में किसी भी तरह का अगर फंगल इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तो उसे भी तेज पत्ते का तेल ख़त्म करता है। कई बार क्या होता है दोस्तों, हमें हेयर फॉल इसलिए भी होता है यदि हमारे बालों में बहुत ज़्यादा डेंड्रफ है या किसी तरह का संक्रमण है, तो भी हमारे बाल जड़ से कमज़ोर होते हैं और बाल टूटने लगते हैं। जितने तेल की ज़रूरत है उसे आप अलग से निकाल लें, बाकी तेज पत्ते को, काली मिर्च को इसी में पड़े रहने दें। आपको चाहिए तो थोड़ा तेल और डालकर आप इसे रख दें ताकि तेल, अ, बनता रहे, पकता रहे, तेज पत्ते के सारे पोषक तत्व आते रहें। दो बार तो रिपीट कर सकते हैं। चलिए तेज पत्ते का पाउडर बताती हूँ आपको।
छः से सात तेज पत्ते ले लीजिए, आप टूटे हुए भी ले सकते हैं, जैसे तेज पत्ते तोड़ के भी ले लें, या ग्राइंडिंग जार में पिस जाता है ये। यदि पीसने में परेशानी है तो एक दिन धूप में रख दें तेज पत्ते को, दिन भर की धूप दिखा दें, इससे ये क्रिस्पी हो जाएंगे और आपको इसे पीसने में आसानी होगी दोस्तों। और तेज पत्ते का पाउडर का इस्तेमाल आप तेल के रूप में करें, तेज पत्ते के पाउडर को खाने में ज़रूर इस्तेमाल करें। दही में आप जीरा डालते हैं ना, तेज पत्ते का पाउडर डालकर खाएं। आप तेज पत्ते का इस्तेमाल ज़रूर करें किसी ना किसी रूप में। आप चाहें तो और बारीक पीस सकते हैं, मैंने बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसा है, और इससे भी आप तेल बना सकते हैं। डायरेक्ट पत्ते ना डालकर आप केवल क्रश किया हुआ तेज पत्ता भी नारियल तेल में डालें, धूप में रखें और पकाएं। बढ़िया बालों की केयर करेंगे ना दोस्तों तो बाल हेल्दी होंगे। और साथ ही साथ अपने बालों का ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा केमिकल वाली खुशबू वाले तेल का, खुशबू वाले शैम्पू का, कलर वाले शैम्पू या तेल का इस्तेमाल ना करें। जो होम मेड रेमेडी होती हैं हंड्रेड परसेंट शुद्ध होती हैं, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और हंड्रेड परसेंट वर्क भी करती हैं। ये ज़रूर है कि वर्क करने में कई बार थोड़ा टाइम लग जाता है, तो आप लोग अगर केयरफुली चीज़ों को अप्लाई करेंगे तो बाल तो अच्छे होंगे दोस्तों। तेज़ पत्ते के फ़ायदे तो आप जान सकते हैं कितना अच्छा है ये। और नेचुरल तरीके से हमारे बालों को कंडीशनर करता है ये, हेयर फॉल को कम करता है तेज पत्ता, HairGrowth को बूस्ट करता है, बाल हमारे सिल्की, शाइनी और मजबूत होते हैं। और दोस्तों जब एक दो बार आप इस तेल को लगाएंगे ना, सप्ताह में दो बार तो ऑयलिंग जरूर करना चाहिए। बहुत ज़्यादा अगर हमारा स्कैल्प ड्राई होता है तो भी हमें हेयर फॉल होता है, तो बालों को एकदम सूखा ना रखें। सप्ताह में दो बार या तीन बार बहुत अच्छी तरह से ऑयलिंग करें, मसाज करते हुए करें। मालिश करने से डेड सेल्स भी रिमूव होते हैं जो हमारे स्किन में आसपास हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा हमारे स्किन में अगर डेड सेल हो जाते हैं, डेड स्किन इकट्ठा हो जाती है तो भी हमें हेयर फॉल होता है। तो बालों का थोड़ा ध्यान रखें, केयर करेंगे तो ही बाल सुंदर होंगे। इस तेल को बालों की लंबाई पर लगाएं, बालों की जड़ पर लगाएं, बालों के एंड, बालों के छोर पर भी हमें तेल ज़रूर लगाना चाहिए। ऑयलिंग करने के बाद किसी मोटे दांत वाली कंघी से ही बालों को सुलझाएं, क्योंकि थोड़ा सा बाल की जड़ नाजुक हो जाती है, और फिर आप अपने बालों को बांध सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें कैसा लगा वीडियो।